Visa Experts.
नमस्कार दोस्तों, welcome to visa expert. दोस्तों रशिया ओपन हो गया है जी। आ, रशिया का tourist visa, business visa, three month business visa, six month हो गया, एक साल का वीज़ा, तीन साल का OPEN PERMIT, आ, सभी कैटेगरी ओपन हो गई हैं। ठीक है, अगर कोई भी रशिया का आ, एक साल का BSINESS VISA लेना चाहता है या तीन साल का कैटेगरी वाला वीज़ा लेना चाहता है तो कांटेक्ट कर सकता है, क्योंकि हमारे पास जो अभी आ, एक साल के वीज़े के ऊपर आपको जो BSINESS VISA होता है उसके अंदर हमारे पास जो JOB है, के एफ सी में JOB है, वहाँ पे टॉय शॉप में JOB है, वहाँ गारमेंट्स की दुकानें हैं और काफ़ी सारे शोरूम में helper, as a helper, salesman, cashier, ये सारी जॉब्स हैं। ठीक है, तो अभी जो रिसेंट है वो मुझे होटल में भी बंदे चाहिए और शॉप में भी बंदे चाहिए, जिनकी जो सैलरी होगी स्टार्टिंग सैलरी थर्टी टू थर्टी फाइव के उनको, यानी कि तीस से पैंतीस हज़ार with food, accommodation, car, room, सब कुछ आपको मिलेगा, टोटली ए टू जेड। ठीक है, और देखिए रशिया का एक साल का वीज़ा होगा, एक्सटेंडेबल होता है, इन आउट करना पड़ता है, एक्सटेंड हो जाता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए दोस्तों, यहाँ से ही एक साल का आपका वीज़ा लग के जाएगा और फ़्लाइट्स भी जा रही हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अगर आपने TOURIST VISA लेना है वन मंथ का वो भी मिल जाएगा, अगर आपने तीन महीने वाला लेना है वो भी मिल जाएगा, सिक्स मंथ वाला लेना है वो भी मिल जाएगा, अगर आपने एक साल वाला लेना है BSINESS VISA वो भी मिल जाएगा, तीन साल वाला भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, तीन साल वाले का थोड़ा सा टाइम उसको ज़्यादा लगेगा, बट वो भी प्रोसेस में हो जाएगा। तो इनविटेशन बेस्ड होते हैं दोस्तों सारे। ठीक है, साल वाले की इनविटेशन होगी और तीन साल वाले की इनविटेशन हो गई, इनविटेशन के बाद वीज़ा स्टैंपिंग होता है, कोई रिफ्यूज़ल, कोई इसमें कोई दिक्कत नहीं है, शॉर्ट शॉर्ट वीज़ाज होते हैं। ठीक है, और देखिए दोस्तों, इसके ऊपर लोग बोलते हैं कि आप BSINESS वीज़े के ऊपर काम नहीं कर सकते हो। दोस्तों हंड्रेड परसेंट आप काम कर सकते हो। आपको ऐसे मैं बंदे मिला दूंगा जो वहाँ पे BSINESS वीज़े पे जो हमने भेजे हैं वो काम इस टाइम कर रहे हैं वहाँ पे। ठीक है, तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लोग बोलते हैं कि आप BSINESS वीज़े पे काम अलाउड नहीं है, वो इलीगल हो गया। दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। आप एक बार वहाँ पे सर्च कीजिए, या कोई बंदा अगर वहाँ पे काम कर रहा है उसको एक बार पूछना सही कि हाँ ये लीगल है या इलीगल है। ठीक है, वैलिड वीज़ा है वो इसलिए होता है, देखिए BSINESS VISA होता है, अगर आप उस पे वीज़े पे आप बिज़नेस करना चाहते हो तो कर सकते हो, अगर आप बिज़नेस नहीं करना चाहते तो आप JOB कर सकते हो जितना वीज़ा पीरियड होता है। ठीक है, वहाँ पे कार्ड बनता है, एक कार्ड बनाने के बाद आप एक साल पूरा स्टे कर सकते हो, ठीक है। 90 डेज़ होता है वैसे तो। आप वहाँ पे जब आपका रेजिडेंस आप वहाँ पे अपने आप को रजिस्टर्ड करवा लेते हो, उसके बाद आप पूरा एक साल रह सकते हो। उसके बाद इन आउट करके फिर आपका वीज़ा एक्सटेंड हो जाएगा, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। रशिया में भी काफ़ी पैसा, देखिए रशिया से आप आगे जा सकते हो, रशिया की आप टीआरसी ले सकते हो, रशिया का स्टूडेंट वीज़ा ले सकते हो। तो मोस्टली सभी प्रोजेक्ट जो है हमारे पास अवेलेबल हैं। कोई भी रशिया में जाना चाहता है कांटेक्ट कर कर सकता है। वीज़ा एक्सपर्ट नीचे लिखा हुआ है। जो हमारा पहले चैनल था, चलो वो थोड़ा सा उसमें दिक्कत आ गई है थोड़ी सी, तो इसलिए वो अभी शो नहीं हो रहा है। तो दूसरा हमने जो नया चैनल राजवीर वीज़ा एक्सपर्ट्स के नाम से बनाया, उसको सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को लाइक कीजिए और न्यू न्यू वीडियो भी आएगी, डेली बेसिस पे वीडियो आएंगी, तो उसको ज़रूर आपने देखना है और सब्सक्राइब करना है चैनल को। बाकी वीडियो देखिए जी, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।